Hello friends, आज हम 6th STD Maths उसमें का chapter no 4 operations on fraction उसमें का practice set 11 solve करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको practice set 10 का क्वेश्चन नंबर 3 सॉल्व करके दिया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 क्या। देखिए, what fractions do the point A and B show on the number lines below. देखिए क्या बोल रहे हैं आपको, यहाँ पे आपको एक नंबर लाइंस दिया गया है, ए और बी क्या दिया गया आपको, एम्प्टी बॉक्सेस दिए गए, जिनको क्या जिनको क्या करना है आपको नंबर लाइन पे जो है उनको राइट डाउन करना है फ्रैक्शन में। तो चलिए सॉल्व करते हैं। आप सभी को पता होगा स्केल पे जो होते हैं वो कितने होते हैं। अब समझ लीजिए ये स्केल जो है ये समझ लीजिए आपका नंबर लाइन है। इसमें देखोगे तो आप 0 से 1 है, ये दोनों जो है क्या है, 0 से 1 में जो डिस्टेंस होता है वो कितना होता है टोटल 9 नंबर, मतलब इन दोनों में 10 नंबर लाइंस होते हैं। जैसे कि आप देखोगे तो स्मॉल स्मॉल नंबर्स दिए गए, देन वापस क्या है एक छोटा बड़ा वाला है बीच में 5, then 6 7 8 9, then उसके बाद है 1। समझ में आ रहा है? मतलब अगर आपको इस तरह इस पर अगर लिखना है तो किस तरह से लिखोगे, 0 है और ये 1 बाई 1 है, तो इन दोनों के बीच में आपको क्या करना है, फ्रैक्शन में राइट डाउन करना है। तो किस तरह से करेंगे फ्रैक्शन में राइट डाउन, इन दोनों के बीच में टोटल 10 नंबर लाइन्स है, इसलिए हम क्या कर लेंगे उसको पहले तो जितने नंबर से सारे के डिनोमिनेटर में फ्रैक्शन में क्या आएगा 10 आएगा। ये सारे जितने नंबर से सारे के बीच में क्या आएगा 10 आएगा। देखिए किस तरह से आएगा, 0 बाई 10, देन उसके बाद 1 नंबर, इसे 1 बाई 10, 2 बाई 10, 3 बाई 10। समझ में आ रहा है आपको? इस तरह से क्या करना है आपको राइट डाउन करना है। ये हो गया। देन उसके वापस क्या हो जाएगा 1, फिर 1 बाई 10, 1, 2 बाई 10, 1 जो यहाँ पे होल नंबर हो जाएगा, then 2 whole number, 3 whole number. समझ में आ रहा है? इसको क्या करना है आपको, इस क्वेश्चन में जो नंबर लाइन दिया गया उसको आपको क्या करना है, फ्रैक्शन में राइट डाउन करना है। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट वाला देखिए क्या है, अब देखिए 0 है और यहाँ पे क्या है आपको 0 1 0 बाई 6 लिखा है। यहाँ पे 0 बाई 6 क्यों दिया है, यहाँ पे आपके स्केल में तो 0 बाई 10 आएगा, क्यों? क्योंकि इन जो मतलब एक जो मतलब 1 यूनिट जो उनमें जो है टोटल कितना है उसमें स्केल में आपको 10 डिस्टेंस है, बट यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे से 0 से लेके 1 तक में टोटल कितने नंबर लाइन्स है, 1 2 3 4 5 एंड 6, 6 नंबर लाइन्स है 1 यूनिट में, इसलिए यहाँ पे आपका डिनोमिनेटर 6 आया है। समझ में आ रहा है आपको? इस तरह से क्या होगा ये 0 बाई 6। अब जितने नंबर्स आप राइट डाउन करते जाओगे सबके डिनोमिनेटर में क्या आएगा, 6 आएगा, क्योंकि जितने भी यूनिट्स है इसमें सबके बीच में जो है 6 का डिफरेंस है। समझ में आ रहा है ना? इस तरह से क्या होगा 1 बाई 6, ये होगा 2 बाई 6, 3 बाई 6, 4 बाई 6, और ये क्या आएगा, ये आपको राइट डाउन करना है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 1, ये हो गया 1 2 3 4 एंड ये हो जाएगा 5, 5 हो जाएगा ये, और सबका डिनोमिनेटर सेम आएगा क्योंकि 1 यूनिट में 6 नंबर्स लाइन है, इसलिए यहाँ पे आएगा 6, 5 बाई 6। समझ में आया? नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे देखिए ए हो गया हमारा। अभी बी देखिए, अभी बी ये देखिए 1 से लेके 2 दोनों में जो है कितने का दोनों में जो है सिक्स नंबर लाइन से देखेंगे, इसलिए तो क्या one two three four five six, हाँ इसलिए डिनोमिनेटर में क्या है वापस सिक्स ही आएगा, क्योंकि इन जितने यूनिट्स है सबके बीच में क्या है सिक्स नंबर्स का डिफरेंस है। अब देखिए ये हो गया सिक्स और ये बोल रहे ट्वेल्व, मतलब इसके आगे नंबर्स कंटिन्यू होंगे सेवन एट नाइन और टेन, मतलब बी जो है वो क्या आएगा आपका टेन, और यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या आएगा सबका डिनोमिनेटर सेम आएगा, क्योंकि वन यूनिट से में जो है वन यूनिट से दूसरे यूनिट तक जो है सिक्स नंबर लाइन से, इसलिए यहाँ पे आएंगे सिक्स। इस तरह से राइट डाउन करना है। ये हो गया आपका फर्स्ट। नेक्स्ट सेकंड देखेंगे तो सेकंड में भी देखिए क्या है, आपको बोला है ज़ीरो है। अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो है ज़ीरो से लेके वन यूनिट में जो है नंबर लाइन चेंज हो गए। ऊपर दिया गया आपको कितना सिक्स दिया गया था, बट यहाँ पे देखोगे तो आपको डिनोमिनेटर में फाइव दिया है, मतलब ज़ीरो से लेके वन तक के बिटवीन में जो है फाइव नंबर लाइन से। समझ में आ रहा है ना आपको इस तरह से, मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए zero by five, one by five, two by five और ये क्या हो जाएगा आपका थ्री बाई फाइव। तो यहाँ पे क्या आएगा आपका थ्री डिवाइडेड बाई फाइव, ये फ्रैक्शन में राइट डाउन करना है इसलिए थ्री बाई फाइव आएगा। समझ में आ रहा है ना क्यों थ्री बाई फाइव आया, क्योंकि जीरो वन टू थ्री ये थ्री हो गया और इन दोनों के जीरो से लेके वन के बिटवीन one two three four five, five number line से, इसलिए डिनोमिनेटर में फाइव आ गया। नेक्स्ट देखेंगे ए हो गया। अब भी देखिए क्या है, अभी वन से लेके टू, देखिए वन टू थ्री फोर और फाइव, अब इन दोनों के बिटवीन में क्या है फाइव नंबर लाइन से, तो अब हमें क्या करना पड़ेगा इसका भी राइट डाउन करना है। तो किस तरह से राइट डाउन कर लेंगे, ये हो गया हमारा डिनोमिनेटर का फाइव। पहले हमने क्या किया डिनोमिनेटर में का फाइव राइट डाउन कर लिया। अब देखिए यहाँ पे जो है फाइव है और यहाँ पे देखिए ये क्या करना है आपको आगे नंबर जो है इसके आगे कंटिन्यूस करना है। तो ये फिफ्टीन हो गया, मतलब यहाँ पे क्या आएगा फाइव हो गया, ये सिक्स आएगा और ये आपका सेवन आएगा। तो इस तरह से क्या आएगा यहाँ पे आपका seven divided by five. Next third वाला देखिए क्या है, यहाँ पे आप अगर देखोगे तो ज़ीरो से लेके वन दिया गया है, बट आप नीचे देखोगे तो डिनोमिनेटर में आपको फ्रैक्शन करके नहीं दिया है। जैसे इस तरह यहाँ पे देखो वन पे क्या दिया गया, वन फाइव बाई फाइव दिया गया था, यहाँ पे ऊपर देखोगे तो वन को सिक्स बाई सिक्स दिया गया था, मतलब आपको पता था कि डिनोमिनेटर में फ्रैक्शन बाद में क्या आएगा, बट यहाँ पे आपको पता नहीं है। तो क्या कर लेंगे हम यहाँ पे one unit is equals to how many equal part आएंगे वो हम यहाँ पे क्या कर लेंगे राइट डाउन कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे जीरो से लेके वन तक टोटल कितने नंबर लाइन है देखेंगे one two three four five six seven, यहाँ पे क्या है सेवन नंबर लाइन है, यानी इन दोनों के जीरो से लेके वन तक कितना है टोटल सेवन नंबर है, सेवन नंबर है। तो यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, यहाँ पे इस तरह से हम वन बाई सेवन हम क्या कर लेंगे यहाँ पे, सॉरी देखिए यहाँ पे क्या कर लेंगे जीरो से लेके वन तक टोटल कितने सेवन नंबर लाइन, इसलिए डिनोमिनेटर में सेवन लिख लिया। अब यहाँ पे ऊपर भी कितने सेवन लाइन है इसलिए सेवन बाई सेवन। तो ये हमने क्या किया है आपको याद रहना चाहिए कि डिनोमिनेटर में सेवन आएगा, इसलिए मैंने एग्जांपल के लिए यहाँ पे राइट डाउन कर लिया। अब हम क्या कर लेंगे, ये एम्प्टी बॉक्सेस फिलअप कर लेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए क्या आएगा, जीरो, ये हो गया वन टू थ्री, यहाँ पे क्या आएगा, थ्री आएगा। डिनोमिनेटर में क्या आएगा, सेवन आएगा। मतलब इस लाइन में जितने भी नंबर्स होंगे सबके डिनोमिनेटर में क्या आएगा, सेवन आएगा। इस तरह से हमने राइट डाउन कर दिया। तो अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, डिनोमिनेटर में तो पहले हम सेवन राइट डाउन कर लेंगे और ऊपर क्या आएगा, थ्री आएगा, तो थ्री बाई सेवन, इस तरह से हमने राइट डाउन कर दिया। नेक्स्ट देखिए, तो यहाँ पे देखिए सेवन बाई सेवन हो गया और यहाँ पे क्या आएगा, एट नाइन एंड टेन, यहाँ पे क्या आएगा, टेन आएगा। ये होगा आपका टेन डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर सबका सेम आएगा, सेवन आएगा, क्योंकि one, one unit is equal to कितने पार्ट है, one two three four five six and seven, इसलिए सबके डिनोमिनेटर में सेवन आएगा, टेन बाई सेवन। इस तरह से आपको सॉल्व करना है, बहुत ईजी है। इस तरह से यहाँ पे क्या हुआ, हमारा क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू देखिए क्या है, show the following fractions on the number line. क्या करना है, नीचे आपको कुछ फ्रैक्शंस देगा, उनको क्या करना है, आपको नंबर लाइन पे शो करना है। तो चलिए करते हैं नंबर लाइन पे शो। इस तरह से हमने क्या किया है, एक नंबर लाइन ड्रॉ कर लिया। अब देखिए आप देखोगे तो फ्रैक्शन के सभी के डिनोमिनेटर में क्या है, फाइव है। इसका मतलब क्या करना पड़ेगा हमें, one unit is equals to five, मतलब वन यूनिट के फाइव इक्वल पार्ट्स करने होंगे। तो चलिए करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी को पता है स्टार्टिंग में क्या होता है, ज़ीरो होता है। देन उसके बाद क्या हो जाएगा, one two three four and five, तो यहाँ पे हो जाएगा वन। समझ में आ रहा है आपको, इस तरह से राइट डाउन कर दिया। देन वापस क्या आएगा, वन यूनिट से टू यूनिट तक फाइव इक्वल पार्ट्स आएंगे, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, इस तरह से टू हो गया। इसी तरह से क्या करना है आपको, यूनिट से राइट डाउन करते जाना है, टू थ्री फोर एंड ये हो गया फाइव, थ्री सॉरी तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा, then one two three four और ये फाइव, मतलब यहाँ पे आएगा फोर। वापस क्या आएगा, one two three four and five, मतलब यहाँ पे आएगा फाइव। इस तरह से आपको दिख रहा होगा हमने क्या किया है, वन यूनिट के इक्वल फाइव पार्ट्स कर दिए। अब हमें क्या करना है, सारे फ्रैक्शंस को इस नंबर लाइन पे शो करना है। तो चलिए करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप देखोगे तो क्या है, थ्री बाई फाइव है। थ्री बाई फाइव मतलब क्या हो जाएगा, ये ज़ीरो है, उसके बाद देखोगे तो ज़ीरो मेजर नहीं करना है, zero then one two three, three हो गया। यहाँ पे आएगा आपका थ्री बाई फाइव, क्या आएगा यहाँ पे आपका थ्री बाई फाइव। इस तरह से यहाँ पे आ गया हमारा three by five. Three by five क्यों आ गया, क्योंकि इ-, इनके इक्वल पार्ट्स फाइव है और यहाँ पे नंबर जो है वो क्या हो रहा है, मेजर करने के बाद वन टू थ्री, इस तरह से हो गया। नेक्स्ट सेकंड देखेंगे सिक्स बाई फाइव है। सिक्स बाई फाइव मतलब क्या हो जाएगा, one two three four five and six, यहाँ पे आएगा six by five, six divided by six divided by five, इस तरह से आ जाएगा यहाँ पे। समझ में आ रहा है आपको। अब देखिए ये सिक्स बाई फाइव क्यों आएगा, क्योंकि फाइव सबके डिनोमिनेटर में आएगा, क्योंकि फाइव वन यूनिट के इक्वल फाइव पार्ट्स किए हमने इसलिए। और सिक्स क्या आएगा, one two three four five and six, यहाँ पे आ गया।
नेक्स्ट देखोगे तो यहाँ पे आप देखोगे तो होल नंबर भी दिया गया है साथ में, मतलब यहाँ पे क्या है टू होल नंबर है और थ्री बाई फाइव आपको नंबर लाइन पे शो करना है। तो यहाँ पे देखो तो टू यहाँ पे आ रहा है टू, देन उसके बाद देखोगे तो यहाँ पे क्या चाहिए आपको, टू में टू नंबर के आगे थ्री बाई फाइव चाहिए, मतलब वन टू एंड थ्री दिख रहा है आपको। इस तरह से यहाँ पे क्या हो जाएगा वन टू एंड थ्री ये हो गया। तो यहाँ पे आपका क्या आएगा टू थ्री बाई फाइव। तो यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, यहाँ पे two whole number write down कर देंगे और देखिए क्या आएगा थ्री बाई फाइव। तो इस तरह से हम क्या कर लेंगे, यहाँ पे three by five write down कर देंगे। इस तरह से क्या करना है आपको नंबर लाइन पे फ्रैक्शन शो करना था। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट वाला कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट सेकंड वाला देखिए, इस तरह से हमने क्या किया, एक नंबर लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब हमें क्या करना है, इस नंबर लाइन पे ये सारे फ्रैक्शंस शो करने हैं। तो चलिए शो करते हैं। शो करने से पहले आप अगर आप देखो तो यहाँ पे देखो सबके डिनोमिनेटर में फोर है, मतलब क्या करना पड़ेगा हमें यहाँ पे वन पार्ट के इक्वल फोर, मतलब वन यूनिट के इक्वल फोर पार्ट्स करने पड़ेंगे। तो किस तरह से करेंगे, जैसे वन में क्या था हमने वन यूनिट के फाइव इक्वल पार्ट्स कर रहे थे, यहाँ पे फोर इक्वल पार्ट करने। तो किस तरह से होगा, पहले तो आएगा ज़ीरो, देन उसके बाद इसके क्या करने हैं हमें फोर इक्वल पार्ट्स, मतलब वन टू थ्री एंड यहाँ पे आएगा फोर, मतलब ये हो गया आपका वन। समझ में आ रहा है, मतलब one unit is equals to four आएगा यहाँ पे। देन यहाँ पे आएगा वन टू थ्री फोर, तो यहाँ आएगा आपका टू। देन उसके बाद वन टू थ्री फोर, मतलब यहाँ पे आएगा three, one two three and यहाँ पे आएगा four, one two three four, यहाँ पे आएगा फाइव। देन उसके बाद वन टू थ्री फोर, यहाँ पे आएगा सिक्स। इस तरह से कंटिन्यूसली आते जाएंगे नंबर्स। अब देखिए अब आपको क्या करना है, हमारा क्या है जीरो से वन तक जो ये वन यूनिट है उसमें फोर इक्वल पार्ट्स है, सब में देखोगे तो अब फोर इक्वल पार्ट्स आए। इस तरह से हमने कर दिया। अब क्या करना है, थ्री बाई फोर आपको क्या करना है, नंबर लाइन पे शो करना है। तो चलिए करते हैं। तो क्या हो जाएगा, जीरो के बाद वन टू थ्री, यहाँ पे क्या आएगा आपका थ्री आएगा, थ्री बाई फोर। तो यहाँ पे हमने राइट डाउन करना है थ्री बाई फोर। इस तरह से हमने three by four write down कर दिया। नेक्स्ट देखोगे तो क्या है five by four, five by four. तो फाइव बाई फोर मतलब क्या हो जाएगा, देखिए जीरो यहाँ पे जो है one two three four and five, मतलब यहाँ पे आएगा आपका फाइव बाई फोर। तो यहाँ पे राइट डाउन कर देंगे five divided by four, five divided by four, इस तरह से हमने, और यहाँ पे डार्क कर देंगे, मतलब समझ में आ रहा है कि ये वाला इसका है। हाँ, इस तरह से हमने राइट डाउन कर दिया। नेक्स्ट देखोगे तो यहाँ पे क्या है टू वन बाई फोर है, मतलब टू जो है होल नंबर है, वन बाई फोर जो है वो क्या है आपका फ्रैक्शन है। तो किस तरह से हो जाएगा two then one by four, मतलब यहाँ पे हो जाएगा टू वन, यहाँ का वन, तो यहाँ पे आएगा आपका टू वन बाई फोर। इस तरह से हमने क्या किया, राइट डाउन कर दिया टू वन बाई फोर। समझ में आ रहा है आपको, इस तरह से राइट डाउन कर दिया टू वन बाई फोर, और यहाँ पे हम डार्क कर देंगे, समझ में आ रहा है इसका। इस तरह से क्या करना था आपको, नंबर लाइन पे शो करना था। मतलब आपको कोई भी फ्रैक्शन देने दो, यहाँ पे आपको क्या आना चाहिए, नंबर लाइन पे शो करने आना चाहिए। सिर्फ आप डिनोमिनेटर देखो सबका, डिनोमिनेटर में जब सेम नंबर्स आएंगे वो वन यूनिट के उतने इक्वल पार्ट कर देना है, देन उन सारे फ्रैक्शंस को नंबर लाइन पे शो कर देना है। इस तरह से यहाँ पे आपका सेकंड वाला कंप्लीट हुआ और यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट हुआ और यहाँ पे आपका practice set 11 भी कंप्लीट हो चुका है। तो आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.